नमस्कार मैं हूँ सुर्भी सिंग और स्वागत है आपका हमारी चानल नेक्स नाइन न्यूस पर जिहां तो आज हम बात करने वाले हैं बॉलिवुद के बादशा शारुक खान के बारे जिहां शारुक खान चहां छोटे छोटे किरदार करते थे एक समय में और आज बॉलिवुद के बादशा कहलाते हैं जिहां हर कोई उन्हें पसंद करता है उनके बारे में छोटी छोटी चीज़ें भी हर कोई जानना चाहता है वहीं आज उस रुपोज में हम सल्मान खान की कितने कडोडों कि संपति के अकेले की मालिक हैं और अपनी आलीशान जिन्दगी कैसे वो जीते हैं जिआँ शारुखुक्षां की को पसंद है हर कोई उनके बारे में जानना चाहता तो इस रपूर्ट में आज की कडोडों की समपत्ती का खुला साथ करने वाले हैं लेकिन यहां नहीं आगे इस रपोट में। की संख्या करोडों में हैं जिहां इंडस्ट्री के तीनों खानों की तुलना में शारुखान सबसे अच्छे लगजीरियस लाइफस्टाइल जी रहे हैं आपको बता दे कि शारुखान की कुल संपत्ति का तो कोई अनुमान ही नहीं है लेकिन चोग आखड़े सामने आए हैं से चान कर आप सब के होश उड़ जाएंगे जिहां आपको बता दे कि शारुखान के पास 600 मिलियन डॉलर यानि कि भारतिय पैसों के हसाब से 4440 करोड की प्रॉपर्टी है जिहां शारुखान के भारत दुबई सहित लंडन में भी आलिशान घर है आलिशान बंगलों के अला आपको बता दे कि अलिबाग का शांदार फार्म हाउस भी इसमें शामल है इन चारुख प्रॉपर्टी की कीमत लगभग 660 करोड रुपए के आसपास है इसके अलावा भी शारुख कई और सूर्स से पैसा कमाते हैं शारुखान जहां अपने परिवार के साथ रहते हैं उस 295 में 15 करोड में खरीदा था 15 करोड के इस घर से जब से शारुखान का नाम जुड़ा है तब से इसकी कीमत 10 गुना बढ़ गई है जहां शारुखान का सपनों का घर अलिबाग है आपको बता दे कि अलिबाग ने 20,000 वर्ग मीटर में बना फार्म हाउस किसी आलिशान 30 से कम नहीं है अलिबाग फार्म हाउस की कीमत 250 करोड से भी जादा है 2017 में शारुखान को इंकम टाक्स विभाग ने बेनामी संपन्ती ट्रांसेक्शन आक्ट के तहत नोटिस दिया था आपको बता दे कि शारुखान का दुनिया में सबसे महंगे शहर में करोडों का घर बन करते हैं वहां शारुखान के पास 200 करोड की कीमत का बंगला है जहां शारुखान का यह घर सेंट्रल लंडन के पोश एरिया पार्क लेन में बना हुआ है जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि शारुखान को चाहने वालों की संक्या अरब देशों में सबसे जादा है यहां शारुखान ने अपना एक घर भी बना रखा है जिसका नाम सिगनेचर विला है आपको बता दे कि 8500 वर्ग फीट में बना सिगनेचर विला काफी खुबसूरत है इस विला की कीमत 20 करोड रुपए है इस विला में स्विमिंग पूल और प्राइवेट बीच भी है यह खान फैमिली अकसर छुटियां बिताने आती है जिहां शारुखान के पास लेमो जिन से रोल्स रॉयस तक जैसी शाही गाड़ियों के कलेक्शन है इसके अलावा मरस्टीज बेंज बीम जबलू और ओडी जैसी कारों के अलावा बुगाती वरोन भी है आपको बताते कि चानते हैं कि शारुखान बॉलिवुड के सबसे महंगे अक्टर है साथ ही शारुखान का अपना फिर्म प्रोडक्शन हाउस भी है साथ ही मशहूर चहरा होने के नाते शारुखान बड़े बड़े इवेंट भी होस्ट करते हैं इसके अलावा IPL मैच में भी शारुखान की केके आर अपनी चीम है शारुख विग्यापन के जर्ये भी अच्छी खासी कमाई कर लेते हैं जहां आपको बता दे कि शारुखान क की लग्जीरियस लाइफ आपने जानी जहां आपने चाना कि शारुखान के पास कितनी प्रॉपर्टी है शारुखान अपनी जुन्दगी कितने आलिशान तरीके से जीते हैं वहीं आपको बता दे कि छोटे मोटे रोल करने वाले शारुखान आज लाखों दिलों पर एदा कर रहे हैं लाखों दिलों की वह धड़कन है लगभग 4440 करोड की संपत्ति के अकेले की मालिक हैं शारुखान और अपने आलिशान बंगले मनत में अपने आलिशान जिन्दगी जीते हैं सिर्फ मनत ही उनका घर नहीं है इसके अलावा कई और बंगले हैं उनके पास और वह सिर्फ भारत में ही नहीं भारत से बाहर भी उनके पास कई बंगले हैं और आपको बता दें कि लंदन में भी उनका एक एपार्टमेंट है जिसकी की मतलग भग एक अरब रुपए है जी हाँ फिल्मों के अलावा शारुखान बहुत सारी कंपनियों के ब्रांड अम्बासड कंपनियों के प्रोडक्ट के लिए शूट कर शारुक करोड़ों रुपए कमाते हैं जी हाँ आपको बता दें कि एक जलक पाने के लिए हर कोई बेताब रहता है शारुखान डाखो दिलों की धड़कन है हर कोई उनकी एक जलक के लिए बेताब रहता है वहीं शारुखान के पार जितनी संपत्ती है, वो ऐसे ही बॉलिवड के बाद शान नहीं कहलाते है फिलम जीरो के बाद अभी तक किसी फिल्म में नजर नहीं आएे हैं लेकिन आपको बता दे के कुछ दिनों पहले ही खबर आए थी कि शारूखान फिल्म पथां की शूटिंग कर रहे हैं और जल्द इसकी शूटिंग खतम होगी और शारु खान की यह नई फिल्म जल्द ही रिलीज हो सकती है क्योंकि 0 फिल्म के बाद शारु खान को किसी भी फिल्म में नहीं देखा गया है और फ्रांस इस बात के लिए वेताब है कि आखिर कब शारुखान जल्द किसे फिल्म में दिखाई दे आपने देखी अभी रपोर्ट आपने चाना शारुखान की गुल संपत्ती के बारे में जिहां शारुखान लगभाग 4440 करोर संपत्ती के अखेले के मालिक हैं और उनके पास इस देश में ही नहीं विदेशों में भी कई आलिशान घर है और अपनी जुन्दगी को काफी आलिशान तरीके से जीते हैं जिहां छोटे किरदार नफाने वाले शारुखान आज बॉलिवट के बादिशाह बन चुके हैं इस रपोर्ट को लेकर आपकी क्या राय है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताईए जुने रहे हमारे साथ लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिलको नागुरें